हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरे तरफ से जोहार एंड जय हिंद। चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। और इससे पहले प्लीज़ आप लोग जो भी देखते हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर दें वीडियो को, ठीक है। और मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप लोग लाइक कर सकते हैं अगर अच्छा लगता हो तो, ठीक है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है देखिए 0 0 से बिंदु इतना तक दूरी क्या है, ठीक है। ये 10th का क्वेश्चन है, 10th का डिस्टेंस वाला जो चैप्टर पढ़िएगा आप उसमें, तो ये उसमें क्वेश्चन रहता था। इसमें दो पॉइंट दिया हुआ है आपका। इसमें डिस्टेंस का फार्मूला आप लोग पढ़े होंगे, d बराबर होता है दूरी निकालने के लिए निर्देशांक ज्यामिति में, ठीक है। तो इसका फार्मूला होता है x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर, ये होता है इसका अंडर रूट, ठीक है। ये फार्मूला होता है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ x1 y1 है ये एक पहला पॉइंट में, और यहाँ x2 y2 है ये, ठीक है। अब देखें x2 बराबर कितना है -7 माइनस x1 बराबर 0 का स्क्वायर प्लस y2 कितना है -24 और -0 का होल स्क्वायर का अंडर रूट, ठीक है। ये देखिए, ये -7 का स्क्वायर करिएगा तो 49 प्लस में, और -24 का करिएगा तो 576, ठीक है। इसको जोड़िएगा तो 625 आएगा, रूट में इसका निकालिएगा तो 25 आएगा। आपका आंसर क्या जाएगा 25, बी नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अगर तीन संख्याओं के वर्ग का योग 150 है सेंटीमीटर है और इन तीन संख्याओं का योग 30 है, तो एक बार में इन तीनों संख्याओं को दो बार लेने का योग क्या होगा। क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक बार में इन तीनों संख्याओं को दो बार लेने का योग क्या होगा, मतलब कि आप एक बार में इन तीनों संख्याओं को दो दो बार जोड़ना है आपको, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि ये किसी फार्मूला पे बेस्ड है। कैसे, देखिए तीन संख्याओं का वर्ग दिया हुआ है, x square y square z square मान लिए 150, और इसका क्या है, इसका जो तीनों संख्याओं का योग है ये दिया हुआ है x y plus z दिया हुआ है 30। क्वेश्चंस देखिए, ठीक है। अब क्या है, इतना लिखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये किसी फॉर्मेट पे है, को फार्मूला पे है। कौन सा फार्मूला पे है, तो देखिए x plus y plus z का होल स्क्वायर, इसका क्या फार्मूला होता है, इसका फार्मूला होता है x square plus y square plus z square, ठीक है, प्लस में 2 into x y plus x z plus z x, ठीक है। ये हो गया आपका फार्मूला। अब यही क्वेश्चन में पूछ रहा है कि अगर इसको तीनों को दो बार जोड़ा जाए, देखो एक बार में इन तीनों संख्याओं को दो बार लेने पर, तो देखिए एक बार में इन तीनों संख्याओं को दो बार ले रहे हैं, देखिए एक्स एक्स दो बार आ रहा है, वाई भी दो बार यहाँ आ रहा है यहाँ, और जेड भी दो बार आ रहा है, ठीक है। तो आप इसी को निकालिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो एक्स वाई जेड का स्क्वायर यानी 30 का स्क्वायर, 30 लिखेंगे तो हो जाएगा 900 Equal to x square y square z square बराबर कितना 150, ठीक है। अब प्लस में 2 प्लस यहाँ क्या आ जाएगा x y plus y z plus z x, ठीक है। अब देखें 900 में 150 घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा 750, और ये 2 इधर आ जाएगा भागा में हो जाएगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा x y plus y z plus z x। इसी को निकालना था, इसको काट दीजिए, आपका जो भी आएगा आंसर आ जाएगा। कैसे कटेगा, 2 3 6, यहाँ एक आ जाएगा 2 7 14, और इधर 5 2 मतलब 2 5 10, 375, सी नंबर ऑप्शन आएगा आपका। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ये फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, समझने का देर था। देखिए क्वेश्चन है कि 500 संख्याओं का औसत x है, तो 500 संख्याओं का औसत x है तो टोटल कितना हो जाएगा 500 इंटू एक्स हो जाएगा, 500 गुने x यानी टोटल हो जाएगा आपका 500 x। क्या हो जाएगा टोटल 500 x हो जाएगा, ठीक है। अब देखें बोल रहा है यदि दो संख्याओं 530 और 470 को निकाल दिया जाता है तो टोटल कितना निकाल दिया जाता है, इन दोनों को जोड़ देंगे तो 1000 निकाल दिया जाता है दो संख्याओं में। तो अब बचे हुए संख्याओं के समूह का औसत 375 हो जाता है। तो कितना बचा, दो संख्या निकाल दीजिएगा 500 में तो 498 संख्या बचा, उसका हो जाता है आपका औसत 375, तो उसको इससे गुना कर देंगे, ठीक है। तो शेष कितना बचा, देखिए शेष बचा आपको पहले ये जान लीजिए, शेष बचा 500x में आप घटा देंगे 530 प्लस 470, यही ना शेष बचा आपको, क्योंकि यही दो संख्या निकाला जा रहा है। तो क्या हो जाएगा 500x minus 1000, ये आपका आ गया, ठीक है, ये आपका आ गया यहाँ पे। अब देखेंगे, अब बोल रहा है क्या, तो दो संख्या निकाला, अब बचे हुए संख्या के समूह का औसत 395, तो यहाँ तो दो निकाल दिए, तो बचा कितना है संख्या, बचा है 498 संख्या बचा है, दो तो निकाल दिए ना, दो संख्या 530 और 470, 498 बचा है जिसका औसत है 375, और ये बराबर है जो शेष बचा दो संख्या निकालने के बाद 500x minus 1000, ये अब इसको बना दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखें 498 375 को गुना करिएगा तो आपको गुना करके आ जाएगा 186750, प्लस में यहाँ माइनस में 1000 है, देखिए तो यहाँ माइनस में तो इधर प्लस हो जाएगा 1000 बराबर 500x। इसी का वैल्यू पूछा है, यहाँ देखें 500x का वैल्यू निकालें, ठीक है। तो इसको जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा 187750, ये आपका आंसर है 500x के बराबर, ठीक है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, देखिए तो सी नंबर, ठीक है। क्वेश्चंस में कुछ नहीं था, ये टोटल दिया हुआ है, दो संख्या निकाल लेते हैं, शेष बच गया ये, और ये शेष का औसत दिया हुआ है 375, तो 375 की जो शेष संख्या बच गया उसका, तो शेष संख्या कितना बचा 498, और ये किसके बराबर है, यही निकाल के तो यही बचा था, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन है, निम्न की माध्यिका ज्ञात करें। तो माध्यिका कैसे करेंगे, इसको पहले आप बढ़ते हुए क्रम में सजा लेंगे। कैसे सजाएंगे देखें, पहले 30, 40, 60, 90, 100, 110, 180, 220, इसको सजा लिए, ठीक है, एक कॉमा दे दे रहे हैं इस, ठीक है। अब हो गया ये कितनी संख्या है, n बराबर 8 है, ये क्या इवेन नंबर है, इवेन। तो इवेन के केस में माध्यिका कैसे निकालते हैं, इवेन के केस में माध्यिका निकालते हैं हम। माध्यिका निकालने के लिए इवेन के केस में हम करते हैं क्या बताइए, बता चुके हैं हम इस क्वेश्चन को, I think same question बताए हैं, लगता है रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। n बटे दोवां पद, ठीक है, n बटे दोवां पद माध्यिका होता है, तो 8 है यहाँ, 8 बटे 2, 8 बटे 2 लिखेंगे तो यानी फोर्थ पद, कौन सा पद हो जाएगा, चौथा पद, फोर्थ पद हो जाएगा आपका माध्यिका। तो फोर्थ पद कौन सा है देखिए, तो फोर्थ पद आपका है 90, आपका आंसर क्या आ जाएगा, ए नंबर, ठीक है, समझ गए। जोन सा पद होगा इवेन नंबर में ऐसे निकालते हैं माध्यिका, ठीक है। और ऑड नंबर का भी बता चुके हैं I think कल का क्वेश्चंस में, देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस। अब क्वेश्चन से ये देखिए, ये फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन, अगर फार्मूला आपको आता है तो ये बन जाएगा, अगर नहीं आता है तो आप ही सीख लें, ठीक है। फार्मूला होता है, अगर इस टाइप के क्वेश्चंस में पूछ दे किनारों की संख्या, कोनों की संख्या, अष्टभुज है, ये है, तो एक फार्मूला होता है, आपको बता चुके हैं इसको, F plus V minus E बराबर 2, जहाँ F क्या है आप लिख लीजिएगा, हम यहाँ नहीं लिख पाएंगे। F है फलकों की संख्या, फलकों की संख्या, V है शीर्षों की संख्या, या V शीर्षों की संख्या है, या इसको बोलते हैं कोनों की संख्या, V क्या है कोनों की संख्या, और E है किनारों की संख्या, ठीक है, उसका ये रिलेशन है। तो अष्टभुज में 8 फलक होते हैं, कितने, 8 फलक, प्लस v minus E बराबर 2, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से v minus E निकालेंगे तो इधर 2 माइनस 8 हो जाएगा, और 2 माइनस 8 होगा यानी v minus E हो जाएगा आपका -6। अब पूछा क्या है, e minus v, यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए तो हो जाएगा ये e minus v और ये -6, माइनस माइनस कट जाएगा, तो e minus v आपका क्या आ गया 6, यही आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। ये फार्मूला पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने मोबाइल हैंडसेट पर 10% की छूट की घोषणा की, ठीक है। यदि मोबाइल हैंडसेट की चिन्हित कीमत, मतलब उस पर जो कीमत दिया गया है मोबाइल हैंडसेट पे जो लिखा हुआ है वो कितना है, 1 2 3 4 20,000, ठीक है, 20,000 है चिन्हित कीमत, ठीक है। 10% की छूट दे रहा है यानी 90/100, और GST भरना पड़ता है उसको 12% की दर से, यानी कि ग्राहक ही देगा ना 12% एक्स्ट्रा, जितना है मूल्य वो तो देवे करिएगा, GST दीजिएगा, ठीक है। तो कितना दीजिएगा, 112%, 1/100, ये 2 0 2 0 कट गया, ये 2 0 यहाँ कट गया, इसको गुना करिएगा 2 गुना 90 गुना 112, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका, देखिए इसको गुना करके लिखिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा 20,160।
आपका आंसर क्या जाएगा, ये नंबर। यहाँ देखें आपका ये कीमत दे दिया गया है, इस पे 10% का छूट है, तो यहाँ तक 10% का छूट दे दिए। अब बोल रहा है 12% जीएसटी भर रहा है, ठीक है। अब बोल रहा है कि यदि ग्राहक के लिए जीएसटी का दर 12% है तो ग्राहक का मोबाइल खरीदने के लिए कितना भुगतान करना होगा। छूट पहले 10% था वो दे लिए, अब ग्राहक को 12% जीएसटी दे भरना है, तो जीएसटी तो जुड़ गया, तो 112% हो गया, ठीक है। तो आपका यही होगा आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये कि परीक्षा में 16, परीक्षा में क्या है, लड़के हैं, बॉयज हैं और गर्ल्स हैं, 1600 लड़के हैं और 2000 लड़कियां हैं, ठीक है। सम्मिलित होती है 40% लड़के, 40% लड़के, 60% लड़कियां सफल होती है। क्या होती है, लड़कियां सफल होती है। तो परीक्षा में असफल होने वाले परीक्षार्थियों का प्रतिशत क्या है? मतलब असफल हो, ये तो सफल होने वाले हैं, 40% लड़का और 60% लड़की, ये सफल होने वाले हैं। तो आपको पूछ रहा है असफल होने वाले, चलिए सफल कितने हुए वो निकाल लीजिए। तो 1600 का 40% ये कट गया, यानी 16 चौके 64, 640, ठीक है। और 2000 का 60%, 2 0 कट गया, 20 1 1200 आ गया, यानी टोटल 1200 लड़की सफल हुआ और बॉयज कितना हुआ 640, तो टोटल कितना सफल हुआ 1840। तो असफल कितना हुआ, देखिए टोटल कितना है 3600 लड़का लड़की में 1840 पास हो गया, तो फेल कितना हुआ, नहीं असफल कितना हुआ, 3600 में 1840 को घटा दीजिएगा तो कितना आएगा, 3600 में 1840 को घटाइए, देखिए यहाँ घटा दीजिए, 3600 में 1840 को घटाइएगा आप तो आपका आंसर आपका आ जाएगा, 3600 1200 घटाइएगा तो 0 0 इधर 0 आ जाएगा, और फिर आ जाएगा 6, फिर 1, फिर 7, 1760 आ गया। 1760 मतलब फेल हो रहा है, 1760 फेल हो रहा है, कितना में फेल हो रहा है 3600 में, क्योंकि टोटल तो 3600 लड़का लड़की है, और गुने 100, ये आ गया आपका प्रतिशत, ठीक है। ये 2 0 से 2 0 कट जाएगा, इसको भागा दीजिएगा तो आपका आंसर आएगा 48.88%, बी नंबर ऑप्शन जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ नहीं था, बॉयज़ का संख्या दे दिया है, गर्ल्स का संख्या दे दिया है, कितना प्रतिशत पास हो रहा है दोनों में वो दे दिया है। हम पास का निकाल लिए, हमसे फेल का पूछ रहा है, असफल का, तो जितना पास का था उसको घटा दिए तो फेल का निकल गया 1760, तो 3600 में 1760 फेल होते हैं, तो कितना प्रतिशत फेल होते हैं, तो 1760 बटे 3600 टोटल नीचे आएगा और गुने 100 कर दिए, आपका आंसर आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले 7 अभाज्य संख्याओं का औसत माध्यिक क्या होगा। तो अभाज्य संख्या आपको बताए थे, प्राइम नंबर बोलते हैं वैसी संख्या जो खुद से और एक से कटे, जैसे कि 2 3 5 7, ये सब क्या है अभाज्य संख्या है, ठीक है। उसी तरह यहाँ बोल रहा है पहले 7, तो पहले 7 कौन कौन होगा, 2 3 5 7 9 नहीं होगा, 11 13 7 हो गया, देखिए तो 3 4 2 6 15 नहीं होगा, 17 इसको जोड़िएगा तो कितना आएगा, बटे 7, 7 संख्या है ना, ये आ जाएगा 58 बटे 7, इसको करिएगा तो आ जाएगा 8.28, इसका आंसर जाएगा ए नंबर, ठीक है। आपको खाली अभाज्य संख्या जानना है, 7 लगातार पूछ रहा है तो 7 से डिवाइड कर देना था, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा 9 के विद्यार्थियों का ऊंचाई सेंटीमीटर में अंक गणित औसत की गणना करें। ये 9 दे दिया है, ठीक है। आप इसको, इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, कुछ नहीं, देखिए इसको आप जोड़ेंगे और 9 से भागा दे देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आता है आप कमेंट कर में बताएंगे, ये भी है इसमें आपका आंसर क्या आता है। इस क्वेश्चन नंबर 19 का आप ऑप्शन बताएंगे कि क्या आता है, ये आपके लिए, ठीक है। आप जोड़ के इसका आंसर निकालेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन था इसलिए छोड़ दिए। क्वेश्चन है देखिए कि ABC और XYZ दो त्रिभुज हैं, ठीक है। आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे कि इस वीडियो के लिंक के नीचे आपको ऑनलाइन स्टडी पॉइंट का ऑनलाइन स्टडी का लिंक मिलेगा आपको चैनल का, जो कि अपना मेरा चैनल है। इस चैनल में NTPC math का आज का पहला लेक्चर डाल रहे हैं। NTPC जो फॉर्म लड़का भरे हैं या ग्रुप डी भरे हैं उसके लिए तो हेल्पफुल है ही। अगर आप CGL का केवल भरे हैं तो भी वहाँ वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आपको मिलेगा, NTPC का सिलेक्टेड क्वेश्चंस। आप अगर वहाँ भी बनाएंगे यहाँ भी बनाएंगे तो 110% आपसे क्वेश्चंस बनेगा, ठीक है। तो आप एक बार देखें आपको कैसा लगता है, आप कमेंट करके बताएंगे। नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, आप चैनल को लाइक कर देंगे, मतलब सब्सक्राइब कर लेंगे। अभी चैनल अभी बहुत न्यू है, ठीक है, और प्लीज़ आप लोग का सपोर्ट चाहिए। अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज़ सपोर्ट करें, और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर लाइक कर देंगे, ठीक है। तो आप चैनल को पहले जाके देखें, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे। चलिए ये क्वेश्चन है कि ABC और XYZ दो त्रिभुज है। देखिए क्वेश्चन समझने वाला है, ये भी 10th का क्वेश्चन है, मतलब क्या कर रहा है CGL हमको समझ नहीं आ रहा है, मतलब कि दरोगा वाला एग्जाम में सब, मतलब चलिए अपना स्टाइल है पूछने का। देखिए ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम बना नहीं रहे, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है आपका, ठीक है। ABC और XYZ दो त्रिभुज है, ये A, ये B, ये C, ये X, ये Y, ये Z, ठीक है। दो त्रिभुज है जिसके AB और XY, तो AB हो गया ये बराबर है और XY बराबर है, ठीक है। फिर बोल रहा है AC और XZ, ये देखिए ये भी बराबर है, ये भी बराबर है, ठीक है। अब बोल रहा है कौन A और कौन X बराबर है, अब कौन A भी बराबर है, कौन A भी X बराबर है। यदि कौन A 60 degree है, ये कितना है 60 डिग्री, तो कौन B 40 degree है, कौन B 40 degree है, ठीक है। तो कौन Z ये पूछ रहा है। अब यहाँ देखें एक त्रिभुज के तीनों कोनों का योग कितना होता है 180 डिग्री। यहाँ ए और बी दे दिया है, दोनों मिलाकर 100 है, तो ये ऑटोमेटिक है कि 80 डिग्री होगा, ठीक है। अब ये आप ये त्रिभुज में आप देखेंगे कि इसमें क्या है, सर्वांगसम का नियम आप पढ़े होंगे सर्वांगसम का, कि त्रिभुज ABC सर्वांगसम का साइन ऐसे होता था, त्रिभुज ABC सर्वांगसम त्रिभुज XYZ क्यों होता है? देखिए इसमें देखिए क्या है कंडीशन, SAS मतलब पहला साइड ये देखिए AB बराबर है, यहाँ XY बराबर है, एंगल ये बराबर है तो X बराबर है, फिर साइड मतलब भुजा AC बराबर है तो XZ बराबर है, मतलब ये SAS के तहत मतलब साइड एंगल साइड के तहत ये त्रिभुज सर्वांगसम है। अब वैसे भी जब ये 80 डिग्री है और ये कोण बराबर है इसके साथ, ये भुजा दोनों बराबर है, ठीक है, ये कितना है कोण बी कोण एक्स बराबर है तो ये भी तो 60 होगा, ठीक है, और यहाँ 40 है, तो ये जब सर्वांगसम है इस कंडीशन से तो इसमें सब जो जो जिस तरह से लिंक होगा, यहाँ वाला कोण इसके साथ बराबर होगा, यहाँ वाला कोण इसके साथ बराबर होगा, तो ये भी 40 होगा और ये भी 80 होगा, तो आपका आंसर कोण जेड क्या जाएगा 80 डिग्री, क्या जाएगा 80 डिग्री, ऑप्शन ए नंबर, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस को बनाना नहीं था आपको, यही देखना था कि इस त्रिभुज में दो भुजा बराबर दे दिया है और एक एंगल बराबर दे दिया है। देखिए यहीं पे ऐसे देखना था पढ़ के कि अच्छा दो भुजा बराबर है, एक एंगल बराबर है, और एक 60 डिग्री है और एक इसमें 40 डिग्री है, इसका मतलब ये 100 डिग्री हो गया एक त्रिभुज का, और जो भी कोण बच गया होगा वो 80 होगा। अब पूछ रहा है ये उसी कोण जेड का, तो वहाँ से भी 80 होगा, ठीक है। ऐसे ही बना सकते थे आप, डायग्राम ड्रॉ करके भी बना सकते हैं, वैसे भी बना सकते हैं, ठीक है। तो आपका आंसर जाएगा ए नंबर, ठीक है। कैसा लगा वीडियो आप कमेंट करेंगे, अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं।